Rajasthan की कांग्रेस में Ashok Gehlot कोशिश करते रहे कि Sachin Pilot पार्टी छोड़ जाएं, लेकिन आने वाले कुछ दिनों में ऐसे दिग्गज पार्टी छोड़ने वाले हैं जिसको लेकर कांग्रेस के कान खड़े हुए हैं। और तीन से चार ऐसे दिग्गजों के नाम चल रहे हैं जिनमें से कुछ कंफर्म माना जा रहा है कि अब वो हाथ यानी कि कांग्रेस का पंजा छोड़ के कमल का दामन थामने वाले हैं। कांग्रेस के कद्दावर नेता रहे, बड़े नेता रहे, इन नेताओं की भाजपा में अगर आमद होती है तो लोकसभा चुनावों पे क्या असर पड़ेगा, विश्लेषण में बात करेंगे आज इसी मुद्दे पे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। Rajasthan की राजनीति में बड़ा ही अलग तरह का माहौल चल रहा है। आया राम गया राम, आपने किस्सा सुना होगा जो हरियाणा से रिलेटेड रहा, उसके बाद में दल बदल कानून बना देश में। लेकिन ये जो नेता जिनका हम जिक्र कर रहे हैं कि पार्टी छोड़कर स्विच कर सकते हैं, उसमें सबसे बड़ा नाम जो चल रहा है मीडिया की ओर से Mahendrajit Singh Malviya का। Mahendrajit Singh Malviya सीडब्ल्यूसी के मेंबर हैं। जरा मुश्किल लगता है उनका पार्टी छोड़ना क्योंकि वो अपने आप में कद्दावर हैं, कांग्रेस उन्हें सम्मान दे रही है, काफी प्रभावी प्रतिपक्ष नेता जरूर वो नहीं बनाए गए। अनुसूचित जनजाति के बड़े नेता हैं, खास करके कांग्रेस के अब बागड़ इलाके में सबसे बड़े नाम लेवा नेता कोई कहा जाए तो Mahendrajit Singh Malviya हैं। मीडिया चैनल उनके नाम चला रहे हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि Mahendrajit Singh Malviya जो है वो विधायकी खो के यानी कि BJP में आके विधायक का मौका खोएंगे। क्या वो सांसद के उम्मीदवार हो सकते हैं बांसवाड़ा लोकसभा क्षेत्र से? अगर ऐसा होता है तो फिर चांस बनता है। तो और जो नेता अब आमद ढूंढ रहे हैं यहां आने की, उनके नाम मैं आपको एक एक करके बता रहा हूं, जिनको लेके अब कांग्रेस भी मानस बना चुकी है कि ये लोग अगर पार्टी छोड़ते हैं तो माहौल अलग तरीके का हो सकता है। कोशिश जिस तरह से चली थी लोकसभा चुनाव से पहले के विधानसभा चुनाव में जिस तरह की कोशिशें चली, तो Mahendrajit Singh Malviya का अगर जाना होता है तो कांग्रेस के लिए बड़ा झटका होगा। लेकिन आज हम विश्लेषण में बात करेंगे तीन उन नेताओं की जिनके ऊपर लगभग लगभग कंफर्मेशन की मुहर भाजपा लगा चुकी है और इस कोशिश को अंजाम देने में Rajasthan के एक बड़े नेता जो कि केंद्र में बड़ी जिम्मेदारी पे हैं, उनकी बड़ी भूमिका है। तो पहला नाम आता है Lalchand Kataria का। कहा जाता है कि विधानसभा चुनाव के वक्त भी उन्हें BJP में आने का ऑफर था, वो उस वक्त आए नहीं, झोटवाड़ा से चुनाव नहीं लड़ा उन्होंने। कृषि मंत्री थे Ashok Gehlot के सरकार में, बड़ा और कद्दावर महकमा उनके पास था Lalchand Kataria के पास में। अब वो भाजपा का दामन थाम सकते हैं। तो क्या जयपुर ग्रामीण से उम्मीदवार बनाए जाएंगे? पहले एक बार सांसद रह भी चुके हैं Lalchand Kataria. गिरधारी लाल भार्गव की कभी यह जबरदस्त सीट हुआ करती थी जयपुर, और जब दो हिस्से इसके किए गए तो यहां से Lalchand Kataria जो है वो सांसद बने। एक चीज ये भी है कि केंद्र के बड़े नेता, देश की राजनीति में एक बड़े नेता Ghulam Nabi Azad ने एक इंटरव्यू में हाल ही में कहा है कि कांग्रेस अब टूट रही है, कांग्रेस से और भी नेता पार्टी छोड़ेंगे। ऐसे में इन लोगों के जो हम नाम ले रहे हैं उनका सीधे तौर पे यह Ghulam Nabi Azad का इशारा ही है कि अब जो कांग्रेस है वो और टूटती चली जाएगी, क्या वो खड़ी भी हो पाएगी या नहीं। तो Lalchand Kataria का एक बड़ा नाम है, इसके अलावा जो नाम है वो है Udaylal Anjana का नाम है। आंजना कलबी समाज के बड़े नेता हैं और कांग्रेस में अगर सबसे बड़े नेता कहा जाए इस समाज के तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि भाजपा से जुड़ा हुआ यह समाज माना जाता रहा है। बेसिकली जाट यहां पे एक बहुत बड़ा वोट बैंक है पूरे Rajasthan में, लेकिन अगर सोशल स्ट्रक्चर से देखा जाए तो जाट अलग अलग विचारधारा की जाति हैं। मसलन कि हनुमानगढ़, गंगानगर, चूरू, झुंझुनू और सीकर के जो जाट हैं ज्यादातर उनमें कम्युनिस्ट और कर्मकांड को कम मानने वाले लोग हैं, कम्युनिस्ट विचारधारा को फॉलो करते हैं और जातीय फायदों के लिए यहीं के एक नेता, पहले आर्य समाजी हुआ करते थे यहाँ के नेता जाट, और आर्य समाज को अभी भी मानते हैं। तो कर्मकांड और भाजपा का जो स्ट्रक्चर है उसमें फिट होने वाला इलाका नहीं है। तो यहाँ के जो कुंभाराम आर्य नेता हुए, उन्होंने देश के पहले नेता थे जिन्होंने जाति आधार पर डेमोक्रेटिक politics में नारा दिया, जाट की बेटी जाट को और जाट का वोट जाट को। और दूसरा अगर अपन देखा जाए तो नागौर यानी चूरू का कुछ कुछ हिस्सा, सीकर का कुछ हिस्सा और नागौर को देखें तो फिर वो तेजाजी को मानते हैं जिनका एक देव के रूप में पूजते हैं उनको। यह फिर परंपरा फिर निचले Rajasthan में बाकी सभी जगह मानी जाती है। अब सभी लोग जो है, चूंकि एक अलम चाहिए लोगों को इकट्ठा होने के लिए, भीड़ को जनसमूह में बदलने के लिए, ऐसे में तेजाजी महाराज की सर्वमान्यता जो है उस समाज में होने लगी है। कड़बी जो है वो नितांत अलग समाज है जो कि राजा राम भगवान को मानता है। सीरवी बिल्कुल अलग समाज है, जाट से रिलेटेड नहीं है। तो कड़बी, आंजना, पटेल यह जो है वो राजा राम भगवान को मानते हैं और इनके बड़े नेता Udaylal Anjana अगर भाजपा का दामन थामते हैं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी कि इससे मारवाड़ की बहुधा politics बदल जाएगी। आपको एक और नेता का नाम बता दें जिनका नाम आप सुनेंगे तो मुस्कुराए बिना नहीं रह सकेंगे। मारवाड़ की राजनीति में हनुमान बेनीवाल के डायलॉग्स जो है इस बार फीके रहे जिन नेता के आगे, उनका नाम Richpal Mirdha है और सोच रहे हैं भाजपा में आने की। बेटे विजयपाल कांग्रेस से विधायक रह चुके हैं और इस बार उनके हारने और Lalchand Kataria के चुनाव नहीं लड़ने की जो वजह रही, उस वजह का उल्लेख भले Richpal Mirdha एक सभा में कर चुके, उल्लेख जरा हल्का है और वजह भी जरा हल्की है तो आ, बोलना उचित और समीचीन नहीं लगता। ऐसे में अगर Richpal Mirdha जो कि बाबा नाथूराम मिर्धा के उत्तराधिकारी थे, वो डेगाना में वोट मांग रहे थे अपने बेटे विजयपाल मिर्धा यानी कांग्रेस के लिए, और नागौर में ज्योति मिर्धा को जिताने की अपील कर रहे थे, वो अब भाजपा में शामिल हो जाएं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। ऐसे में ये चार कद्दावर नेता, चार स्तंभ यदि BJP में आते हैं तो फिर Ghulam Nabi Azad की वो लाइन उसी इंटरव्यू में से निकल के आती है कि अगर भाजपा 400 पार कर जाती है तो वो कांग्रेस उसके लिए जिम्मेदार होगी देश में। आईएनडीआई गठबंधन जो है, उस गठबंधन की टूट की वजह से अगर कोई जिम्मेदार है तो वो कांग्रेस है। उन्होंने सीधे तौर पे आरोप लगाए हैं कांग्रेस की बतौर प्रतिपक्ष नेता राज्यसभा में लंबे समय तक सदारत कर चुके, एक बड़े प्रभावी मंत्रालय परिवार कल्याण स्वास्थ्य चिकित्सा के मंत्री रह चुके, जम्मू कश्मीर के मंत्री मुख्यमंत्री रह चुके Ghulam Nabi Azad की राजनीतिक समझ और उनका जो पॉलिटिकल मैनेजमेंट, उसके साथ साथ कूटनीतिक प्रयासों की अगर अपन उनकी समझ की बात करें तो यह सारी चीजें फिट बैठती हैं कि Rajasthan की राजनीति में अगर यह बदलाव होता है कि Lalchand Kataria BJP में चले जाएं, कि Udaylal Anjana BJP में चले जाएं, कि mahendrajit Singh Malviya BJP में चले जाएं, या फिर जिन मिर्धा का हमने उल्लेख किया, Richpal Mirdha का, अगर वो चले जाएं तो फिर politics कैसी होगी। समाज में ओबीसी वर्ग के तीन नेता और एक एसटी वर्ग के बड़े नेता का, और ओबीसी वर्ग के तीन नेता जिनकी तीन क्षेत्रों में अलग-अलग तरीके की पकड़ है, वो अगर दामन थामते हैं भारतीय जनता पार्टी का, तो कांग्रेस की क्या गत बनेगी इन लोकसभा चुनाव में। वैसे वह भी ऐसी समय में जबकि उनके अधिकांश दिग्गज जो है, जिनको राहुल गांधी कह रहे हैं दिग्गज, लोकसभा के चुनाव में उतरे हैं, लेकिन वही दिग्गज राजनीति के जादूगर जो खुद को Rajasthan की विधानसभा में खड़े होकर दावा करते हैं कि सबसे बड़ा जादूगर तो मैं हूं, वो भी देश के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के सामने आ, उनके राज्यपाल वाले कार्यक्रम का उल्लेख करते हुए Ashok Gehlot जब ममता बनर्जी को कोट करते हैं और कहते हैं कि आपने कौन सा जादू कर दिया, सबसे बड़ा जादूगर तो मैं हूं। तो ये जो जादूगरी की जमीन या जादूगर की जो कालीन खींचने की कोशिश है, उस कोशिश के पीछे के मंत्र किसने रचे हैं, या उस कोशिश के पीछे के तंत्र किसने रचे हैं, या यंत्र किसने तैयार किया है, ये सारी चीजें विचार करने लायक हैं। लेकिन अगर ये लोग राजनीति में, यानी कि नाथूराम मिर्धा की लिगेसी आधी आई ज्योति मिर्धा के भाजपा में आने से, और वो अगर नाथूराम मिर्धा के राजनीतिक उत्तराधिकारी के तौर पे देखें, अगर शुरुआती दौर में Richpal Mirdha बाद में किसी सदन में नहीं पहुंच पाए, लेजिस्लेटिव सदन में, हालांकि कहते हैं कि भाई मैं कैंसर से पीड़ित हूं और तमाम चीजें, लेकिन इस बार उन्होंने ध्यान जबरदस्त खींचा। ध्यान खींचने की वजह उनके डायलॉग्स और शब्द चयन रहे। शब्दों का चयन ऐसे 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 शब्द उन्होंने, मुहावरे कथानक कहे जो कम से कम आ, मुझे ठीक नहीं लगते इस इस कैमरे पे बोलना या आप लोगों के सामने बोलना। आप सर्च कर सकते हैं, लोग मजे ले रहे हैं, लेकिन राजनीति मजे लेने की चीज नहीं है। राजनीति अगर आप लोगों के कल्याण का दावा करके आ रहे हैं तो फिर वो आनंद लेने के नहीं, वो कांटों भरी राह है जिस पे चलना बहुत मुश्किल है। और अगर आप किसी लेगेसी के साथ चल रहे हैं और उस लेगेसी की प्रतिष्ठा को बनाए रखने और उसे आगे बढ़ाने के साथ के सोच, सोच के साथ चलना चाहते हैं तो फिर और भी आपकी जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। खैर, ये दर्शन की बातें हैं, लेकिन आजकल की राजनीति दर्शन की नहीं प्रदर्शन की। आप रिजल्ट क्या देते हैं? तो जो 543 सीटें हैं उन सीटों में भाजपा ने टारगेट 400 का बनाया है। अब 400 के टारगेट पे पहुंच गए तो Ghulam Nabi Azad जो कह रहे हैं कि उसकी जिम्मेदार कांग्रेस होगी। कांग्रेस में फटकारा मार रहे हैं गोविंद सिंह डोटासरा। ये जो नेता जा रहे हैं इनके पीछे कुछ जो कारण बेसिक से नजर आते हैं, एक तो भाजपा में जाने के लिए जो अगर मान लीजिए कोई सिलेबस की योग्यता होती, या आ, मुझे लगता है कि जिस तरीके से नेताओं ने अपना आ, अपने राजनीतिक जीवन में किसी तरह की प्रतिष्ठा, चाहे वो धन बल की बनाने की कोशिश की, तो फिर आपके सामने ईडी और इनकम टैक्स का भय है, या आपने किसी और तरह के आपराधिक प्रकरणों में शरीक होने की आ, अपने आप को अगर कहीं घुसाया है तो फिर बाकी सरकारी एजेंसियां भी सरकारों के पास हैं। ऐसे में बड़े मोह से, मन से, प्रेरणा से और आत्मा से जा रहे हैं, या ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स या पुलिस के डर से जा रहे हैं, ये सारी चीजें हैं। लेकिन कांग्रेस जो है अब इस चौराहे पे, यानी कि लोकसभा चुनाव की घोषणा से ठीक पहले ठिठक के क्या खड़ी होगी और विचार करेगी कि क्या वाकई में उनके यहां पे चूक रही। अगर Mahendrajit Singh Malviya को प्रतिपक्ष का नेता बना देती कांग्रेस तो उनकी जो सीट है बांसवाड़ा, डूंगरपुर, वो क्या आसानी से उनके कब्जे में नहीं आ जाती? अगर आ, Lalchand Kataria को उनकी कोई अगर मजबूरी नहीं थी और झोटवाड़ा से चुनाव लड़ाती या उन्हें यह आश्वस्त करती कि पार्टी में आपका भविष्य सुरक्षित है, तो क्या कटारिया जाते? जो बाकी नेता Udaylal Anjana जो हैं वो बहुत कम अंतर से चुनाव हारे हैं, मतलब मार्जिनल वोट दूसरे ही ले गए, चार साढ़े चार हजार वोटों का अंतर रहा जहां तक मुझे याद है। और वो जो कि कड़वी समाज के एकमात्र नाम लेवा नेता कांग्रेस में है। कांग्रेस दो टिकट देती है कड़बियों को Rajasthan में, एक जालोर जिले में देती है आहोर में और दूसरा चित्तौड़गढ़ जिले के निम्बाहेड़ा में। तो Udaylal Anjana श्रीचंद कृपलानी के सामने जो हारे, उस हार में कोई बड़ा अंतर नहीं है। उसके बावजूद कांग्रेस छोड़ने का मानस क्यों है? क्योंकि बड़े ठेकेदार हैं, बड़े पैसे वाले हैं। तो अगर आपके पास जनता की सेवा करने के लिए अगर मान लीजिए कि कुछ नहीं है और आप फिर भी एक यायावरी स्टाइल में अगर राजनीति कर रहे हैं तो तो फिर एजेंसियां क्या ही बिगाड़ लेगी। लेकिन अगर आपके पास खोने का बहुत कुछ है तो फिर आया राम गया राम और दल बदल कानून जो है वो किनारे रखे रह जाते हैं और आप अपनी राह बढ़ जाते हैं, जहां आपको अच्छा लगता है वहां जाते हैं। चूंकि जनता आपके पैसे, प्रभाव, धन और चमक दमक का एक आवरण से प्रभावित होती ही है। ऐसे में खैर ये मैं फिर एक बार आपको फिलोसफी पे ले आया, लेकिन सीधी सी बात यह है कि Rajasthan में लोकसभा का चुनाव निश्चित तौर पर प्रभावित होगा इन लोगों के भाजपा में जाने से। आपसे अपील है कि Rajasthan की राजनीति से जुड़ी खास खबरों से रूबरू रहने के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360 को। धन्यवाद।